नमस्कार दोस्तों, आप सबने इस घटना के बारे में तो ज़रूर सुना होगा, अमेठी हत्याकांड। ऐसा हत्याकांड, ऐसा हादसा जिसमें दो मासूम बच्चे को भी एक दरिंदे ने गोली मार दी, है ना। ऐसा सात मिनट के अंदर हुआ कि पूरा परिवार ख़त्म हो गया। क्यों हुआ, आपको भी जान के दुख होगा, शायद आप जान भी गए होंगे। दोस्तों, इस हत्याकांड में एक बड़ी अपडेट आ रही है। पुलिस से प्राप्त जानकारी और दैनिक भास्कर के माध्यम से एक article पब्लिश है जिसमें ये खुलासा हो गया है कि आखिर ये इतना बड़ा हादसा हुआ क्यों। और दोस्तों, इस हत्याकांड में भी एक महिला का ही हाथ है। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ दोस्तों कि काश अगर उस महिला ने ऐसा नहीं किया होता तो शायद ये ना होता। मैं मानता हूँ उस दरिंदे ने जो भी किया गलत किया है और उसको उसकी सज़ा ज़रूर मिलेगी, क्योंकि उसने अपना बयान दिया है। अपना पहला बयान जो दिया है, रिपोर्ट छपी है दो घंटे पहले अमेठी हत्याकांड पर, कि चंदन ने बताया कि अपनी पूरी कमाई में पूनम पर खर्च करता था। प्यार और अधिकार की लड़ाई में टीचर का पूरा परिवार खत्म हो गया। इस हत्याकांड में उन दो मासूम बच्चे और उस आदमी का कोई कसूर नहीं था, लेकिन कहीं ना कहीं महिला की गलती मुझे तो समझ में आ रही है। हम कुछ ज़्यादा नहीं बोलेंगे दोस्तों, लेकिन हमें बुरा लग रहा है तीन लाइनें पढ़कर। अगर वो चीज़ें ना होती तो शायद आज ये ना होता। दोस्तों, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि एक हंसता खेलता परिवार जो सिर्फ पाँच सात मिनट पर ख़त्म कर दिया गया, और इसका मेन जो तथ्य निकल कर आ रहा है, जिस जो वजह बताई जा रही है, अफेयर, पैसा और ब्लैकमेलिंग में टीचर का परिवार इस कदर फंसा कि निकल नहीं पाए। टीचर की पत्नी पूनम, कहीं ना कहीं इस पूरे जो हत्याकांड हुए हैं इसमें सबसे बड़ा कारण फिर वही महिला का प्रेम, अफेयर, शादी के बाद भी दूसरे इंसान से अफेयर, जो कि एक बहुत ही बड़ा अपराध है, पाप है। और ऐसे जब किसी महिला के बारे में ऐसे सुनो तो तब और लगता है कि महिला ऐसे कैसे कर सकती है, जिस जिसके लिए इतनी सुरक्षा, सम्मान, देवी माँ का दर्जा दिया जाता है, और वह खुद एक माँ है, दो साल की बच्ची है, फिर भी उसका अफेयर चलता है। किससे? किराएदार, मतलब जो बगल के रूम में रहते हैं उनसे।
तो कहीं ना कहीं देखिए आगे लिखा है, टीचर की पत्नी पूनम जिससे प्रेम करती थी वो उस पर पैसा लुटाता था। कौन लुटाता था? चंदन वर्मा। जब पूनम ने बेरुखी की और दूर जाना चाहा तो वह खून का प्यासा हो गया। थोड़ा सा कहानी को विस्तार से समझने की कोशिश करते हैं। टीचर सुनील कुमार मूल रूप से रायबरेली के सुदामापुर गांव के रहने वाले थे। सुनील की शादी 12 अप्रैल 2016 को पूनम से हुई थी। 2018 में सुनील पुलिस के सिपाही पद पर भर्ती हुए। 10 दिसंबर 2020 को उनकी बेसिक शिक्षा विभाग में टीचर की नौकरी लग गई। उन्होंने पुलिस की नौकरी छोड़ दी। पहली तैनाती बीएसए ऑफिस में हुई। सुनील का घर रायबरेली जिला मुख्यालय से करीब 35 किलोमीटर दूर था, इसलिए वह परिवार लेकर रायबरेली के मटिया इलाके में रहने लगे। देखिए दोस्तों, जब वो बाहर रहने लगे रूम लेकर, सुनील ने जिस मकान में कमरा लिया वहीं पर चंदन वर्मा का भी किराए पर रहता था। मतलब अब देखिए, चंदन वर्मा भी किराए पे रहता था और सुनील का परिवार भी अब मकान के किराए पे रहता है, साथ साथ रहते हैं। यहीं से टीचर परिवार में चंदन वर्मा की एंट्री हुई। अब देखिए, यहीं जो जितना अब बताया जाएगा यहीं से पता चलता है कि कहीं ना कहीं इसमें महिला की भी गलती है। सुनील की बेटी दृष्टि की उम्र उस समय करीब दो साल थी। चंदन दृष्टि को खिलाने ले जाने लगा। चंदन और पूनम में नज़दीकियां बढ़ने लगी। अब देखिए दोस्तों, महिला अगर न चाहे तो कौन इंसान इतनी नज़दीकियां बढ़ा सकता है। अब आगे देखिए, 26 साल का चंदन पेशे से मैकेनिकल इंजीनियर डिप्लोमाधारी है। वह अस्पतालों की एक्सरे, सिटी स्कैन और दूसरी मशीनें सही करता है। इसमें उसकी अच्छी खासी कमाई हो जाती थी। वह पूरा पैसा पूनम पर ही खर्च कर रहा था। पहले ही उसने अपने घर के जेवर पूनम को दे दिए थे। वह पूनम पर सुनील को छोड़कर शादी के लिए दबाव डाल रहा था। आगे क्या हुआ, क्यों हुआ, ये हम सब नहीं जाएंगे। यही जो इतना हमने आपको बताया, अगर इसमें देखेंगे तो महिला का सबसे बड़ा कसूर है। अगर महिला ने ये ना किया होता तो आज उसके बच्चे, जो मासूम बच्चे हैं, जिनकी कोई गलती नहीं है, उस टीचर की कोई गलती नहीं है, वो तो बेचारा मेहनती। पूरी कहानी आपको मैं नीचे article दे दूंगा, आप पढ़ लीजिएगा पूरी स्टोरी कि एक महिला ही घर बनाती है और एक महिला ही घर बिगाड़ती है। बाकी तो आरोपी ने जो किया है उसकी सज़ा तो कानून देगा। तो जब ऐसे कुछ हादसे होते हैं ना तो बहुत ही बुरा लगता है कि एक महिला को क्या ज़रूरत है, उसको ऐसी क्या ज़रूरत पड़ जाती है कि उसको दूसरे जिसकी शादी हो गई है उसके बाद दूसरा किसी से संबंध बनाना, नज़दीकियां बढ़ाना, उसके बाद खुद बच जाना और उसकी वजह से फिर दो परिवार में झगड़ा हो जाना।
ये हम सब बहुत सुनते चले आ रहे हैं हम सब। आप लोग का क्या कहना है इस पर आप लोग ज़रूर बताइएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, article आप खुद पढ़ लीजिए स्टोरी, ये मैं नहीं बता रहा हूँ। जितना मैंने बताया उतने से ही पता चल जाता है कि महिला की भी गलती है इस न्यूज़ के हिसाब से जो article पब्लिश हुआ है। ये सब चीज़ें इसलिए मैं बता रहा हूँ दोस्तों कि एक महिला ही चाहे तो घर बना दे, एक महिला ही चाहे तो घर बिगाड़ दे। और कहीं ना कहीं ये जो हुआ है हादसा, इतना बड़ा हादसा, दर्दनाक हादसा, अगर उस महिला ने इतनी नज़दीकियाँ ना बनाई होती तो ये दिन ना देखना मिलता। पूरी स्टोरी आप पढ़िएगा, उसके बाद हम फिर से मिलते हैं। धन्यवाद।